हेलो, नमस्कार, आप सबका स्वागत है Mom's recipe by Kiran में। आज मैं बनाने जा रही हूँ Masala Dosa Recipe. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मैं इस वीडियो में आपके साथ मसाला डोसा की रेसिपी पूरे डिटेल में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो मसाला डोसा बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसकी बैटर की ज़रूरत होती है, डोसा बैटर की। तो इसके लिए मैंने ये मोटा सा चावल लिया है, मार्केट में इजीली अवेलेबल है। मैं इस कप से तीन कप चावल ली हूँ, राइस ली हूँ तीन कप, और एक कप हमें उड़द दाल लेना है। इसका यही मेजरिंग होता है, आप जिससे भी नाप रहे हो। तो हम अगर आप ग्लास से या कटोरी से नाप रहे हो तो तीन कटोरी चावल होगी, एक कटोरी उड़द दाल होगी। आप चाहो तो इस टाइम पर एक चम्मच मेथी भी डाल सकते हो और चावल या दाल को दोनों को अलग-अलग भी भिगो सकते हो। मैं साथ में भिगो रही हूँ। इसे मैंने एक दो पानी से अच्छे से धो लिया है और इसे चार से पाँच घंटे फूलने के लिए भिगो के हम लोग छोड़ देंगे। ये अच्छा से फूल जाएगा। चार से पाँच घंटे हो गया है, ये अच्छे से फूल चुका है। मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। अब हम लोग इसे ग्राइंड करेंगे। तो मैं यहाँ जार में आधा डाल दी हूँ, आधा आधा करके मैं दो बार इसे पीसूँगी और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम लोग पहला एक बार अच्छे से इसे पीस लेंगे। इसे मैंने एक बार अच्छे से पीस लिया है और इसे हम लोग एक बर्तन में डाल देंगे और फिर बाकी बचे चावल और दाल को भी हम लोग पीस लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे मेथी भी यूज़ कर सकते हो, साथ में पीस सकते हो। ये डाइजेशन के लिए होते हो। इस, इसे हम लोग आठ से दस घंटे कवर करके छोड़ देंगे फर्मेंटेशन के लिए। गर्मियों में फर्मेंटेशन जल्दी से हो जाती है। जब हम लोग सुबह इसे ढक्कन खोलेंगे तो ये अच्छे से फर्मेंट हो चुकी होगी। देखिए ये बैटर दुगुना हो चुका है। अब हम लोग इसमें नमक डाल देंगे। मैंने यहाँ कोई मेथी दाना यूज़ नहीं किया है। आप चाहो तो मेथी दाना रात में इसे आ, साथ में पीस सकते हो दाल में, इसे डाइजेशन अच्छे से होती है। ये डोसा का बैटर हमें थोड़ा सा पतला चाहिए तो हम लोग इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे हम लोग अच्छे से मिक्स करके इस तरीके से हमारा डोसा बैटर तैयार है। इस, इसका ये इस तरीके से होना चाहिए। अब चलिए हम लोग चटनी की शुरुआत करते हैं। तो चटनी के लिए मैंने यहाँ कुछ कड़ी पत्ता लिया है, दो तीन हरी मिर्ची लिया है, लहसुन की कलियाँ लिया है, नारियल लिया है, चना दाल लिया है हाफ कटोरी, हाफ कटोरी मैंने बादाम लिया है, एक बड़ा चम्मच मैंने जीरा लिया है और राई यानी सरसों चाहिए हमें तड़का के लिए। तो सबसे पहले हमें कढ़ाई में तेल डालना है थोड़ा सा और उसमें एक बड़ा चम्मच हमें जीरा डालना है। जीरा को हमें तड़कने नहीं देना है। जैसे हमें जीरा डालना है, दाल, बादाम और मिर्ची एक साथ डाल के हमें इसे अच्छे से दो तीन मिनट तक भूनना है। गैस का फ्लेम इस टाइम पर मीडियम से हाई होना चाहिए। इसे हमें जल्दी से भूनना होता है। इसे हमें बिल्कुल भी जलाना नहीं है। दो तीन मिनट तक ही हमें इसे भूनना है।
केयरफुली इसे हमें अच्छे से भूनना है। इस तरीके से ये दो तीन मिनट में इस तरीके से ये हल्का सा अपना कलर चेंज करेगा। बस हमें इसे एक बर्तन में निकाल देना है। बस गैस के फ्लेम को इस टाइम पर ऑफ़ कर देना है और एक बर्तन में इसे पूरे निकाल देना है और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे ठंडा होने के लिए पाँच से दस मिनट छोड़ देना है। जब ये पाँच से दस मिनट हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा तो हम लोग इसमें नारियल काट, थोड़ा सा कट करके और कुछ दो तीन लहसुन की कलियाँ डाल के और चाहो तो आप इसमें इमली के एक दो टुकड़े डाल सकते हो और स्वाद अनुसार नमक डाल के इसका चटनी पीस लेना है। मैं यहाँ इमली एक दो टुकड़ा यूज़ कर रही हूँ और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। इस तरीके से हमारा चटनी रेडी है। अब चटनी को हम लोग तड़का देंगे तो यहाँ यहाँ मैंने एक तड़का पैन लिया है, उसमें थोड़ा सा तेल डाला है। अब हम लोग इसमें हाफ़ चम्मच राई डाल देंगे। राई थोड़ा सा तड़क जाए सरसों तो उसमें हम लोग कड़ी पत्ता डाल देंगे। ये अच्छे से तड़क चुका है, इसे हम लोग चटनी में डाल देंगे। इस तरीके से हमारा चटनी रेडी है, यमी सा चटनी। इसे अच्छे से तड़का को चटनी में मिक्स करेंगे तो इस तरीके से हमारा चटनी रेडी है। तो अब हम लोग अब आलू स्टफिंग, Masala Dosa का स्टफिंग तैयार करते हैं। तो मैं उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालूँगी, हाफ़ चम्मच राई डालूँगी। राई थोड़ा सा तड़क जाए तो इसमें मैं एक चम्मच चना दाल डालूँगी, एक बड़ा चम्मच चना दाल डालूँगी और कड़ी पत्ता डाल के इसे थोड़ा सा भूनेंगे। अब हम लोग इसमें एक बड़ा साइज़ के प्याज को अच्छे से स्लाइस कर करके मैंने यहाँ डाल दिया है और इसे हमें प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस प्याज हल्का सा अपना पिंकिश कलर में आ जाए तो हमें इसमें टमाटर डाल देना है। बस एक दो मिनट हमें प्याज को भूनना है। हल्का सा ये कलर हल्का सा अपना चेंज किया तो मैंने यहाँ छोटा सा हमें टमाटर कट करके डालना है, जैसे प्याज पिंकिश कलर में आ जाए। टमाटर डालने के बाद एक अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और तुरंत नमक हम लोग डाल देंगे ताकि टमाटर जल्दी से गल जाए। उसे हमें एक दो मिनट तक अच्छे से भूनना है। अब हम लोग इसमें आधा छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। हमें ज़्यादा नहीं डालना है, एकदम आधा डालना है, एकदम थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट। और इसे अच्छे से एक दो मिनट तक भूनना है। इसमें हाफ़ छोटी चम्मच हम लोग धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ़ छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ़ छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर, बस। और इसे अच्छे से हमें सूखे मसालों को इसमें भूनना है। जब भी हम लोग सूखा मसाला ऐड करते हैं तो थोड़ा सा हम लोग पानी ऐड करते हैं, जिसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। और इसे अच्छे से हम लोग तीन से चार मिनट अच्छे से मसालों को इसमें भूनेंगे। तीन से चार मिनट तक मैंने अच्छे से इसे भून लिया है। फिर हम लोग इसमें बॉईल किए हुए आलू को डाल देंगे और इसे अच्छे से हम लोग आलू के साथ भूनेंगे ताकि मसाले में आलू अच्छे से घुस जाए। अब आलू में हम लोग थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि हम लोग मसालों में भी पहले से हम लोग नमक डाल चुके हैं, तो इसमें हम लोग थोड़ा सा आलू के लिए नमक डालेंगे। इसे मैंने अच्छे से भून लिया है, मिक्स कर लिया है नमक को आलू में आलू में।
और लास्ट में हम लोग इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। इस तरीके से हमारा मसाला स्टफिंग रेडी है, आलू रेडी है। अब हम लोग डोसा की तैयारी करते हैं। तो यहाँ मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया है, तवा लिया है, उसे अच्छे से गर्म कर लिया है और एक मोटे से स्लाइस आलू की सहायता से मैं इस पर तवा पर तेल अच्छे से फैला रही हूँ। ये एक टिप्स है, इसे तवा पर तेल अच्छे से फैलते हैं। मैं ऐसा ही यूज़ करती हूँ, आप चाहो तो ब्रश से भी कर सकते हो। जैसे तवा पर तेल अच्छे से हम लोग फैला देंगे, तवा एकदम हॉट गर्म रहेगा तो हम लोग उसमें पानी के छींटे डालेंगे और किचन टॉवल या टिश्यू पेपर की सहायता से तवा को अच्छे से पोंछ देंगे ताकि एक्सेस पानी और तेल अच्छे से पोंछ दिया जाएगा। इससे तवा साफ़ हो चुका है। अब हम लोग गैस के फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और डोसा के बैटर को एकदम हल्के हाथों से इसे तवा पर फैलाएंगे। आपको जितना बड़ा करना है उतना बड़ा फैला देना। इस तरीके से हमारा डोसा अच्छे से फैल चुका है। अब हम लोग गैस के फ्लेम को एकदम हाई कर देंगे क्योंकि डोसा हाई फ्लेम पे बनता है। जब हम लोग बैटर डालते हैं तब हम लोग गैस के फ्लेम को एकदम लो कर देंगे तो डोसा का जो बैटर है तवा पर अच्छे से वो फैलता है। अब हम लोग उसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल देंगे। देखिए ये नीचे से पकना शुरू हो चुका है। ये जैसे पकना शुरू हो जाता है ये अपने आप डोसा को अलग कर देता है, तवा पर ये चिपकता नहीं है। इस तरीके से मैंने ये सिंपल सा प्लेन डोसा पहले तैयार करके आपको दिखाया है। अब चलिए हम लोग Masala Dosa बनाते हैं। देखिए ये अच्छे से सिक चुका है, इसे मैंने अच्छे से फोल्ड कर लिया है। सेम उसी तरीके से तवा पर हमें तेल तेल फैलाना है, उस पर पानी डालना है, पानी के छींटे, और पानी के छींटों को अच्छे से हमें पोंछ लेना है किचन टॉवल से। अच्छे से तवा को साफ़ कर देना है और गैस के फ्लेम को एकदम लो करके इसके ऊपर डोसा का बैटर डालकर हमें इसे अच्छे से फैलाना है। आपको जितना बड़ा बनाना है उसे अच्छे से धीरे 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 सर्कल बनाते हुए इसे अच्छे से तवा पर फैला देना है। जैसे अच्छे से डोसा फैल जाए तवा पर तो हमें तुरंत गैस के फ्लेम को एकदम हाई कर देना है और उसके ऊपर डोसा के ऊपर थोड़ा सा हमें तेल तेल डालना है। और इसे देखिए ये अच्छा से अपना सेकना शुरू हो चुका है। उसके ऊपर हम लोग जो आलू का स्टफिंग हमने तैयार किया उसके ऊपर बीच में हमें रख देना है और दोनों साइड से इसे हमें फोल्ड कर देना है। इसे अच्छे से दोनों साइड से फोल्ड कर देंगे। इस तरीके से हमारा क्रंची डोसा एक तैयार हो चुका है, Masala Dosa. सेम उसी तरीके से तवा पर पानी डालेंगे हम लोग, उसे अच्छे से पोंछ लेंगे। फिर हम लोग इसमें डोसा का बैटर डालेंगे और इसे हल्के हाथों से तवा पर अच्छे से फैलाएंगे, गैस के फ्लेम को एकदम लो करके। इस तरीके से मैंने फैला लिया है। अब हम लोग गैस के फ्लेम को एकदम हाई कर देंगे और डोसा को अच्छे से सेकेंगे। देखिए थोड़ा थोड़ा पकने लगा, उसके ऊपर मैं थोड़ा सा ऊपर से तेल डाल रही हूँ।
हमें ऊपर से तेल डालना है थोड़ा सा इसे, इसके ऊपर और इसे अच्छे से सेकने देना है। तुरंत ये एक दो मिनट में तुरंत ये पक जा, डोसा बनने लगेगा। देखिए कलर तुरंत चेंज कर दिया है। अब हम लोग इसके ऊपर जो देखिए अपने आप जैसे ये डोसा पकने लगता है, ये अपने आप तवा को छोड़ने लगता है। अब हम लोग मसाला का जो स्टफिंग है वो इसमें बीच में रख देंगे और दोनों तरफ़ से इसे फोल्ड कर देंगे। तो ये हमारा दूसरा मसाला डोसा रेडी है, दोनों तरफ़ से इसे फोल्ड कर देंगे। बस ये इस तरीके से हमारा दूसरा मसाला डोसा रेडी है। क्रंची सा, पतला सा, देखिए कितना पतला सा है ये। इस तरीके से ये रेडी है। तो सेम वही प्रोसेस है, तवा पर हमें पानी डालना है और उसे किचन टॉवल से पोंछ देना है। गैस के फ्लेम को एकदम लो करना है और डोसा के बैटर डालकर इसे अच्छे से हमें फैला देना है और बीच में हमें मसाला का स्टफिंग डालना है। जैसे फैला देंगे हम लोग गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे और मसाला का स्टफिंग डाल के डोसा को अच्छे से फोल्ड कर देंगे। तो इस तरीके से हमारा तीसरा मसाला डोसा रेडी है। देखिए यम्मी सा मसाला डोसा हमारा रेडी है। इस तरीके से आप भी इसे ट्राई करो, बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत हेल्दी सी फ़ूड है। इस तरीके से मैंने ये तीसरा मसाला डोसा आपको बनाकर दिखा चुकी हूँ। बहुत ही यम्मी सी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। देखिए ये सब सारे मसाले डोसे को मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से मैं इसे चटनी और आलू मसाला जो हम लोग स्टफिंग तैयार किए थे उसके साथ मैं इसे सर्व करने जा रही हूँ। तो आप, आप भी इसे ट्राई करो और मुझे कमेंट करके बताना आपको कैसी लगी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं बहुत ही जल्द एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.